है guys, welcome to Ashok education. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि शहीद नंद कुमार विश्वविद्यालय रायगढ़ के जितने भी जो है नियमित छात्र यानी कि रेगुलर स्टूडेंट हैं, उनका जो है परीक्षा फॉर्म जो है भरना प्रारंभ हो गया है। तो इस वीडियो में हम पूरा जानकारी में देखेंगे कि इसका जो है ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें ताकि इससे रिलेटेड आपका जो है पूरा अपडेट मिलता रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आठ तारीख का जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया था, इसके अनुसार जो है स्नातक प्रथम वर्ष नियमित प्रवेशित स्नातकोत्तर एवं विधि पाठ्यक्रमों के प्रथम सेमेस्टर के परीक्षार्थियों नियमित प्रवेशित एवं एटीकेटी के लिए बिना विलंब शुल्क यहाँ पर डेट जो दिया गया है नौ
प्रारंभिक तिथि 9 दिसंबर 2021 से अंतिम तिथि 22 दिसंबर 2021 रात्रि 12 बजे तक।
अगर आप किसी कारणवश 22 दिसंबर तक फॉर्म नहीं भर पाते हैं तो इस यहाँ पे आपको जो है 23 से लेकर 25 दिसंबर तक दो तीन दिन का अतिरिक्त समय दिया जा रहा है। यहाँ पे आप जो दो सौ रुपये है जो अतिरिक्त विलंब शुल्क देकर जो है 25 दिसंबर तक फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो परीक्षा फॉर्म भरने का प्रोसेस जो है Sahid Nand kumar University के सभी स्टूडेंट्स के लिए सेम रहेंगे, चाहे वो फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फिर फाइनल ईयर के हो। तो हम यहाँ पे जो है सबसे पहले यहाँ क्या है फर्स्ट सेमेस्टर एमए का हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है सिंपली क्रोम ब्राउज़र पे चले जाना है और यहाँ पे इसको जो है डेस्कटॉप साइट पे सेट कर लेना है। यहाँ पर फिर सर्च कर लेंगे S N P dot A C dot in. तो सर्च करते ही यहाँ पे कुछ आपको इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है ऑनलाइन पोर्टल जो है दिख जाएगा। स्टूडेंट लॉगिन यहाँ से हम लोग कर लेंगे। तो सबसे पहले को चलो क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टूडेंट लॉगिन। यहाँ पे इसको सिंपली क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करते ही आपके पास जो है इस प्रकार से आ, क्या है पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड लगेगा। जो भी आप एडमिशन टाइम ऑनलाइन करवाए थे, इनरोलमेंट फॉर्म भरे थे, उसी टाइम आपका जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड बन गया था। अगर आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड याद नहीं तो यहाँ से आपको फॉरगेट कर लेना है। नीचे में यहाँ पे आप यूज़र आईडी, आधार कार्ड और जो है आपका इनरोलमेंट नंबर सभी से आप यहाँ पे फॉरगेट कर लेते हैं, कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे आप यहाँ पे अभी जो है आधार कार्ड से इसको जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड फॉरगेट कर लेते हैं। सिंपली यहाँ पे आपको आधार कार्ड जो है अपना डाल लेना है। आधार कार्ड डालने के बाद जो है नीचे यहाँ पे आपको दिख जाएगा सर्च डिटेल, इसको क्लिक कर लेना है। सिंपली क्लिक करते ही आपके पास जो है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का जो है लास्ट कर और स्टार्टिंग दिख जाएगा, उसको जो है आपको फुल फिल यहाँ पे कर लेना है मोबाइल नंबर। यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद जो है नीचे सेंड my account detail, इसको क्लिक करेंगे तो आपके जो है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में आईडी पासवर्ड जो है मैसेज चला जाएगा। तो उसको मैसेज को देख के यहाँ पे जो है फिर लॉगिन कर लेना है यहाँ यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के। तो चलिए यहाँ पे हम लोग अपना आईडी पासवर्ड डाल लेते हैं। तो डालने के बाद जो है यहाँ नीचे से आपको जो है साइन इन कर लेना है।
साइन इन करते ही कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। तो सिंपली इसे भी यहाँ पे थ्री डॉट में जाके इसको जो है डेस्कटॉप साइड में सेट कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे सबसे पहले पर्सनल डिटेल्स आपको देख लेना है, कुछ सुधार करना है या फिर नहीं करना है, यहाँ से पूरा डिटेल्स में एक बार पढ़ लेंगे। उसके बाद जो है इसको सिंपली अपडेट कर देना है। नीचे में यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से आपको अपडेट कर देना है। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है एजुकेशनल डिटेल्स डाल लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं करंट ईयर का एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पे डालना होता है। तो अगर आप फर्स्ट ईयर या फिर फर्स्ट सेमेस्टर का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको जो है डिटेल्स यहाँ पे ऑलरेडी भरा हुआ दिखेगा, क्योंकि हम लोग जब नामांकन फॉर्म भरे रहते हैं एनरोलमेंट फॉर्म, उस टाइम पूरा डिटेल्स दे चुके होते हैं, तो यहाँ पे ऑलरेडी ये अपडेट रहता है। तो सिंपली इसको आपको अपडेट कर लेना है। अगर आप सेकेंड या फिर फाइनल ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ स्टूडेंट टाइप, कॉलेज और एग्जामिनेशन, तो सिंपली यहाँ पे अपडेट कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो है प्रीवियस एजुकेशनल डिटेल्स, सिंपली इसको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना high school, higher secondary school का यहाँ पे डिटेल्स यहाँ डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाल चुका है एनरोलमेंट फॉर्म भरते टाइम। अगर आपके में किसी प्रकार का यहाँ डला नहीं है तो यहाँ पे डाल के यहाँ पे सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ जो है प्रीवियस मार्क्स डिटेल्स, तो यहाँ पे आप फर्स्ट सेमेस्टर या फर्स्ट ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो किसी प्रकार के यहाँ चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप फाइनल या फिर सेकेंड ईयर का फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे आपको सबमिट मार्क्स डिटेल्स में जाके यहाँ पे एग्ज़ाम ईयर या सेमेस्टर ईयर और मार्क्स और ऑब्टेन्ड मार्क्स डाल लेना है यहाँ पे। तो यहाँ पे उसके बाद सिंपली सेव कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पे आप अपलोड फोटो एंड साइन कर सकते हैं। अगर आप फोटो चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्या है, हमारा पहले से अपलोड हो चुका है फोटो और साइन, तो यहाँ पे अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे चूज करके अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो है add and remove new examination, simply इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पहले से यहाँ पे डिटेल्स जो है भरा गया है एग्जामिनेशन का, तो यहाँ पे हमको किसी भी प्रकार का चेंज करने की आवश्यकता नहीं है, हमें अब क्या है चेंज करने का ऑप्शन ही नहीं आएगा। तो आप अगर आप फाइनल या फिर सेकंड ईयर का फॉर्म भरें तो हो सकता है यहाँ पे आपको क्या है भरना पड़ सकता है। तो सिंपली यहाँ से ऊपर में एग्जामिनेशन में आप टच क्लिक कर लेंगे और कैटेगरी सेलेक्ट करके यहाँ पे इंस्टीट्यूट और कॉलेज सेलेक्ट करके एड एग्जाम कर लेंगे और इसको सेव कर लेंगे। नेक्स्ट जो है यहाँ पे आपको सेलेक्ट सब्जेक्ट में क्लिक कर लेना है सिंपली, और यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका एग्जामिनेशन है उसका जो सब्जेक्ट है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं क्या क्या कंपलसरी सब्जेक्ट है। मेरा जो यहाँ पे सभी कंपलसरी है तो मेरे को किसी प्रकार का इसमें टिक करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप अदर किसी भी का फॉर्म भर रहे हैं तो जो सब्जेक्ट है आप यहाँ से अच्छा से देख के चूज़ कर लेंगे, इसको बाद में आपको चेंज करने में परेशानी हो सकती है। उससे अच्छा है कि आप पूरा डिटेल्स में अच्छा से देख लेंगे।
नेक्स्ट जो है यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन में क्लिक कर लेना है। वहाँ से आप क्या है अप्लाई कर लेंगे तो पूरा डिटेल्स में यहाँ पे आपको एक बार बताया जाएगा, उसको देख लेंगे पूरा name, mother's name, father's name, email address, mobile number, institute, college या फिर जो भी आधार कार्ड नंबर आपका है, पूरा डिटेल्स यहाँ से एक बार उसको पढ़ लेंगे और यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट कर लेंगे। उसके बाद फिर से एक बार आपको डिटेल्स यहाँ पे दिखाएगा, उसको अच्छा से बारीकी से देख लेंगे। उसके बाद फी कितना फीस है यहाँ से आप देख सकते हैं। आ, उसके बाद जो है यहाँ पे आप मेक पेमेंट कर लेंगे। मेक पेमेंट करेंगे कुछ देर बाद आपके पास जो है इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप थोड़ा डिटेल्स वगैरह डाल लेंगे अपना जिप कोड। उसके बाद यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो दिख जाएगा आपको किसने कैसे पेमेंट कर सकते हैं, credit card, debit card, net banking. तो कुछ भी यहाँ आप सेलेक्ट करके अपने हिसाब से क्या है मेक पेमेंट करके यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे जो है नीचे आपको क्या है एप्लीकेशन फॉर्म और जो है प्रिंट रिसिप्ट जो है प्रिंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप उसको प्रिंट कर लेंगे। अगर किसी भी कारण से आपका पेमेंट एरर हो जाता है तो यहाँ से आप फिर से यहाँ से आप उसको सबमिट फी, फीस में जाके पेमेंट कर सकते हैं और यहाँ से आप क्या है प्रिंट एप्लीकेशन और फीस रिसिप्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।